फ्रेंड्स, जब किसी महिला को पहली बार यह पता लगता है कि वह प्रेग्नेंट है तो यह पल उसकी लाइफ का सबसे खास पल और सबसे स्पेशल पल होता है। और यह और भी ज़्यादा खास तब हो जाता है जब वो पहली बार माँ बनने वाली होती है। तो बस उसकी यही चाह होती है कि उसको कब ये खुशखबरी सुनने को मिले, वो भी जल्द से जल्द मिले, क्योंकि उसके अंदर क्यूरियोसिटी होती है, क्योंकि वो पहली बार माँ बनने वाली होती है। तो उसकी बस यही चाह होती है कि उसको ये स्पेशल जो गुड न्यूज़ है वो जल्द से जल्द सुनने को मिल जाए। कई सारी बहनें तो ऐसी भी होती हैं जो कई सालों से ट्राई कर रही होती हैं बच्चे के लिए, लेकिन कंसीव नहीं कर पा रही होती है। तो उनको बस यही चाह होती है कि वो जैसे ही प्रेग्नेंट हो ना, वैसे ही उनको ये पता चल जाए कि वो प्रेग्नेंट है, वैसे ही उनको ये गुड न्यूज़ मिल जाए, वैसे ही ये खुशखबरी उनको मिल जाए। तो फ्रेंड्स, कुछ ऐसे Early symptoms होते हैं जिनको देखकर हम ये पता लगा सकते हैं, ये खास पल के बारे में हम अंज्यूम कर सकते हैं। अपने अंदर जो हमारे बॉडी के अंदर कुछ चेंजेस होते हैं उनको देखकर हम ये आइडिया लगा सकते हैं कि हम प्रेग्नेंट हैं। तो hello guys, welcome back to my YouTube channel Shashi pregnancy tips. Friends, आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लिया करो। तो चलते हैं टॉपिक की तरफ। प्रेगनेंसी का एहसास हर महिला के लिए सबसे अहम पल माना जाता है और सबसे खास पल माना जाता है। इसकी जांच के लिए बाजार में कई सारी दवाइयाँ, टेस्ट एवं उपकरण मौजूद हैं, परंतु ये सब चीज़ों का उपयोग ना हम दूसरे महीने में कर सकते हैं, उससे पहले हम नहीं पता लगा सकते कि हम प्रेग्नेंट हैं या नहीं। तो फ्रेंड्स, कुछ ऐसे Early symptoms होते हैं, कुछ ऐसे शुरुआती लक्षण होते हैं जिनको हम देखकर पता लगा सकते हैं। हमारे शरीर में कुछ ऐसे बदलाव होते हैं जिनको देखकर हम अंदाज़ा लगा सकते हैं, हम अंज्यूम कर सकते हैं कि हम प्रेग्नेंट हैं या नहीं। तो जानते हैं उन लक्षणों के बारे में। फ्रेंड्स, नंबर एक होता है ब्लीडिंग। इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग प्रेगनेंसी के शुरुआती संकेतों में से एक माना जाता है।
तो
फ्रेंड्स, जैसे ही हमारा एग एवं स्पर्म एक दूसरे से फर्टिलाइज हो जाता है और भ्रूण के रूप में इम्प्लांट हो जाता है हमारे गर्भाशय में, तो हमें ना थोड़ी सी ब्लीडिंग होती है। लेकिन ये ब्लीडिंग ना पीरियड की तरह नहीं होती, ये हल्की ब्लीडिंग होती है और इस इसमें एक धब्बा या गुलाबी स्राव होता है। पिंक कलर का हमारा जो डिस्चार्ज निकलेगा योनि से, वो या तो पिंक कलर का होगा या हल्का हल्के कलर का होगा, वो पीरियड की तरह एकदम डार्क नहीं होगा। तो आप इसको ना देखकर अंज्यूम कर सकते हो। ये एक दो स्पॉट भी आ सकता है या हो सकता है थोड़ा ज़्यादा भी आ सकता है। तो आप इसको देखकर आइडिया लगा सकते हो कि आप प्रेग्नेंट हो। नंबर दो होता है ऐठन। फ्रेंड्स, महिलाओं को हल्की ऐठन महसूस हो सकती है। भ्रूण के दीवार से जुड़ते, जुड़ने पर ऐठन होती है। फ्रेंड्स, जैसे ही हमारा जो भ्रूण होता है ना, वो दीवार से, जो गर्भाशय की दीवार है उससे चिपक जाता है, तो उसके चिपकने के बाद ना हल्की फुल्की ऐठन महसूस हो सकती है। तो महिलाओं के पेट या पेल्विक या फिर कमर के निचले हिस्से में ये जो ऐठन है वो महसूस होगी। तो इस सिम्टम को देखकर भी आप आइडिया लगा सकते हो कि आप प्रेग्नेंट हो। नंबर तीन होता है कमर दर्द और ब्लोटिंग। यूट्राइन लाइनिंग रिलीज होने पर गर्भाशय में खिंचाव आता है, जिसकी वजह से आपके कमर और पेट में दर्द होने लगता है और हार्मोन्स भी डिस्टर्ब होने लगते हैं, उतार चढ़ाव होता है हार्मोन्स में, तो उसके कारण आपको ब्लोटिंग की प्रॉब्लम हो जाती है। तो आप इस सिम्टम को देखकर अंदाज़ा लगा सकते हो कि आप प्रेग्नेंट हो। नंबर चार होता है सिर दर्द। कई महिलाओं का मेंस्ट्रुअल माइग्रेन होता है, जिसका संबंध हार्मोन से होता है। गर्भाशय के शुरुआती लक्षणों में मासिक धर्म आने जैसे ही होते हैं।
इसके
सिम्टम भी ऐसे ही होते हैं जैसे हमारा पीरियड आने वाला होता है, उस समय के सिम्टम होते हैं। तो कई महिलाओं को यह पता नहीं लग पाता है कि वो प्रेग्नेंट है। नंबर पाँच होता है शरीर में बदलाव। गर्भावस्था के शुरुआती दिनों में महिला को अचानक से ना भारीपन महसूस होने लग जाता है, उसको थकान भी महसूस होने लग जाती है, उसको ना अनहाइजीनिक सा फील होने लगता है और उसको ना अचानक से चेहरे पे झाइयाँ नज़र आने लगती हैं। यदि आपके चेहरे पर पहले से झाइयाँ नहीं है और आपको अचानक से झाइयाँ महसूस हो रही हैं, आपको पता लग रहा है कि आपके चेहरे पर झाइयाँ आनी शुरू हो गई हैं, तो आपको यह अंदाज़ा लगा लेना चाहिए कि आप प्रेग्नेंट हो। तो फ्रेंड्स, अगर आज की मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लेना। मेरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.